Hello everyone and welcome back to the channel. तो दो वीक यहाँ पे सितंबर मंथ के जा चुके हैं। इसके बीच में हमने आईटी स्टॉक, फार्मा स्टॉक्स में काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखा। गोल्ड एंड ज्वेलरी से रिलेटेड काफ़ी सारे स्टॉक्स थे, उनमें बहुत अच्छा मोमेंटम आया। लेकिन अभी फिर से कुछ ना कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जो वापस से एक अच्छे मोमेंटम पे बने हुए हैं और उसके रिगार्डिंग मैंने आप लोग के साथ वीडियो ऑलरेडी शेयर कर दी है। But I have some stocks जो मैंने पास्ट से अभी तक में कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो होल्ड कर रहा हूँ, अभी तक उनमें टारगेट्स नहीं आए हैं, तो वो स्टॉक आज मैं आप लोग के साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। और स्पेशली कुछ स्मॉल कैप और मिड कैप भी शेयर करूँगा, because large cap stocks are good, but if you really want to make good returns, good bunch of returns, तो मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स भी अच्छा कर सकते हैं। लेकिन उसमें फंडामेंटल्स देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि भाई fundamentally company should be strong, that is why उसके बाद ही फिर हमें उसमें आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, अभी मैं आप लोग के साथ इस पर्टिकुलर वीक के लिए शेयर करूंगा कि इस पर्टिकुलर आने वाले वीक पे क्या इनमें मोमेंटम आ सकता है, कौन से स्टॉक्स हैं जो मैं ट्रेड कर सकता हूँ। ठीक है, और इस मंथ की मैंने जो अभी अपडेटेड पीएनएल है, बारह आज चौदह सितंबर है, चौदह सितंबर तक की अपडेटेड पीएनएल मैंने टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दी है। If you are not on Telegram और इंस्टाग्राम तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिए गए लिंक के थ्रू हमारा free Telegram channel ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो। और पाँच से छः स्टॉक हैं और साथ ही प्रीवियस स्टॉक्स हैं वो भी मैं शेयर करने वाला हूं। But this is only for educational purpose. आपको खुद से इन पे एनालिसिस करना होगा, आपको स्टडी करना होगा कि क्या इन पे लॉजिक बन रहा है। बाकी एनालिसिस लॉजिक मैं शेयर करके जाऊंगा, बट ये होमवर्क आपके लिए भी होगा कि आप भी उन पे एनालिसिस करो। Then you have to decide what you have to do, whether you want to buy और whether you want to avoid. Okay, let's start with the first stock, that is Century Plyboards. और सेंचुरी प्लाईबोर्ड्स पे ऑल टाइम हाई का एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट नजर आ रहा है। इफ यू रिमेंबर कि मैंने इसको पास्ट में आई गेस शेयर किया हुआ था, एंड if you can see कि इसका जो ऑल टाइम हाई था that was back in 2024 के स्टार्टिंग पे, जनवरी के टाइम पे, और now almost after the nine to ten months it is finally breaking out this same level. तो अब यहाँ से अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक करता है, एक बुलिश ग्रीन कैंडल को ब्रेक करता है, तो we can expect a good rally from this particular levels. और इवन 840 या 860 तक के टारगेट्स के लिए मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में बना हुआ हूँ। ठीक है, और fundamentally it is quite good. और एक और इस पे बेस पे मैं ट्रेड पहले कर चुका हूँ। Let me share the logic with you कि इफ यू कैन सी कि अगर आप यहाँ से एक ट्रेंड लाइन लेके आते हो तो ये रेजिस्टेंस यहाँ पे ड्रॉ होता है, right, this is the resistance. और जब इस पर्टिकुलर कैंडल ने यहाँ पे ब्रेकआउट किया हुआ था, this particular candle give break, give the good breakout, तो मैंने इस पर्टिकुलर लेवल पे स्टॉक को बाई किया और अभी मैं स्टॉक को still I am holding for bigger targets.
और ये मैंने स्टडीज़ जो है मैंने शेयर की थी, जो हमारा लाइव बैच अभी रनिंग है, जो ऑलमोस्ट तीन से चार दिन में एंड हो जाएगा। फिर ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर से हमारा न्यू बैच स्टार्ट होगा, जिसकी डिटेल्स आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए व्हाट्सएप या फिर डायरेक्ट कॉल करके आप इंक्वायरी ले सकते हो। थर्टी डेज़ की थर्टी लाइव क्लासेस होती हैं and so much learning, dedicated swing trading और सिर्फ इन्वेस्टिंग के लिए पोर्टफोलियो एक्सेस, स्विंग ट्रेड का अपडेट सब कुछ मिलता है प्राइवेट कम्युनिटी के साथ। ज़्यादा आपको और डिस्क्रिप्शन पे चाहिए, डिटेल्स वगैरह चाहिए तो डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप ये कॉलिंग नंबर है, वहाँ से आप इंक्वायरी ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे I am already holding, but still मैं प्लान कर रहा हूँ कि अगर ये रेजिस्टेंस का ये एक अच्छा ब्रेकआउट करता है, एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल अगर यहाँ से निकल के आती है, तो मैं कुछ और क्वांटिटीज़ यहाँ पे ऐड करने का ज़रूर प्लान करूँगा, बिकॉज ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट है। और ऑल टाइम हाई का जब ब्रेकआउट होता है ना, प्रीवियस हाईएस्ट एवर वो रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, तो बहुत अच्छे मोमेंटम भी हम वहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर दस परसेंट बीस परसेंट भी मिल रहा है तो that is not a bad thing I will say. अगर दस बीस परसेंट आपको एक स्टॉक में मिल रहा है तो जस्ट थिंक कि अगर आप इसी को कैपिटल को रोटेट करते चलो तो आप बहुत अच्छे returns year on year generate कर सकते हो, right. So do study Century Plywoods, it is my first pick as I am very bullish on this particular stock. If this give a strong breakout from this particular level, जब ये ग्रीन कैंडल स्ट्रॉन्ग यहाँ पे क्लोज करेगा तब, अभी नहीं, नहीं तो काफ़ी लोग सिर्फ नाम सुन के एंट्री बना लेते हैं। तो आपको आपकी स्टडी करनी है और मैं भी एंट्री तभी बनाऊंगा जब यहाँ पे बुलिश ग्रीन कैंडल बनेगी तभी, ओके। इंट्राडे में आप ब्रोकरेज वगैरह भी बहुत ज़्यादा पे कर देते हो, स्विंग में वो बच जाती है, राइट। लेकिन अगर आप बिल्कुल ज़ीरो ब्रोकरेज अगर आपको पे करना है, फॉर एग्जांपल आपको ज़ीरो ब्रोकरेज बचानी है, जो भी आपका ब्रोकरेज अब अभी तक आप पे करते आ रहे थे वो सब कुछ आपको बचाना है, तो आप वो बिल्कुल सेव कर सकते हो विथ शून्य बाय फिनवेजिया। शून्य बाय फिनवेजिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको equity, MCX, futures and options, commodities, हर एक सेगमेंट में ज़ीरो ब्रोकरेज प्रोवाइड करता है। मीन्स आप किसी भी पर्टिकुलर सेगमेंट में ट्रेड करो, आपको कोई भी ब्रोकरेज यहाँ पे पे नहीं करना पड़ता है। And the best thing is that Shoonya is a SEBI registered platform, also registered with NSE, BSE, MCX and NCDEX, so it is safe for investing and trading purpose. Shoonya पे आपको एक powerful and easy to use features भी मिल जाते हैं, जहां पे आपको एक ही स्क्रीन पर technical and fundamental analysis, option chain, multi time frames, hundred plus studies, multi time intervals, screeners, analytics एक ही स्क्रीन पे है। मतलब आप एक पर्टिकुलर आपने लैपटॉप ओपन किया, एक स्क्रीन आपने शून्य शून्य को ओपन किया और एक ही स्क्रीन पे आपको सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाती हैं। तो आपको कुछ भी अलग से सेकंड स्क्रीन या फिर किसी का कुछ प्रीमियम वगैरह बाय करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Also let me show you कि यहाँ पे कैसे आप ब्रोकरेज सेव कर सकते हो। For example I am trading F N O, ठीक है। My buying price is hundred and my selling price is let's assume one fifty and the quantities I have bought is nine hundred. अब यहाँ पे अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँ तो टर्नओवर, एस टी टी चार्जेस, लेकिन ब्रोकरेज, मैं ब्रोकरेज यहाँ पे कितनी पे करूँगा? एब्सोल्युटली ज़ीरो। कोई भी ब्रोकरेजेस वगैरह मैं यहाँ पे पे नहीं करने वाला हूँ, because it is ज़ीरो, लाइक बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल सेफ है ये। साथ ही शून्य ने इंट्रोड्यूस किया है AI powered signal based analysis, जहां पे आपको एल्गोरिथमिक फोरकास्ट मिलते हैं, डेली डेटा ड्रिवन एनालिसिस मिलते हैं, मार्केट फोरकास्ट मिल जाता है आपको, हीट मैप्स मिल जाते हैं, क्या मार्केट में चल रहा है, क्या आज अप ट्रेंड पे है, क्या डाउन ट्रेंड पे है, सारी की सारी चीज़ें आपको एक ही जगह पे मिल जाती हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं शून्य से रिलेटेड सारी की सारी लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप शून्य पे रजिस्टर कर सकते हो। The second swing stock is from the banking sector and that is IndusInd Bank. And I think IndusInd Bank पे मैंने ऑलमोस्ट आठ या एक साल बाद इसका चार्ट ओपन किया होगा। एंड बिलीव मी कि one of the best pattern I have ever seen in the past few days I will say, क्योंकि फॉलिंग वेज का जब पैटर्न बनता है ना, एक अच्छे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को ये रिस्पेक्ट करता है। सेकेंड टाइम यहाँ पे इसने प्रॉपरली रिस्पेक्ट किया अपने रेजिस्टेंस जोन को, and third time it is finally giving the breakout, right. Supports में भी आप देखो तो पर्टिकुलर फर्स्ट सपोर्ट दिखेगा, मल्टीपल टाइम्स फिर आप देखो मल्टीपल सपोर्ट्स यहाँ पे आपको दिख जाएंगे, ठीक है। Now it is giving breakout from this particular level और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है, तो फ्राइडे को ये कैंडल क्लोज कर चुकी है। नाउ मंडे ऑनवर्ड्स क्या होगा ना कि यहाँ से एक न्यू कैंडल का फॉर्मेशन स्टार्ट होगा, और अगर वो एक अच्छी बुलिश ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है तो मैं थोड़ी बहुत क्वांटिटी से यहाँ पे ट्रेड प्लान करूंगा। देखो H D F C bank का हाल सबको पता है, तीन चार साल से कोई रिटर्न नहीं है, but I C I C I, Axis, they are trading at the all time high. Same with the Kotak bank, तीन साल से कोई रिटर्न नहीं है। बट इंडसइंड बैंक पे देखो हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर तो है नहीं है, हमें फोकस क्या करना है, दस परसेंट भी अगर किसी स्विंग स्टॉक ने रिटर्न दे दिया, ठीक है, दस परसेंट, दस या पंद्रह परसेंट भी किसी स्विंग स्टॉक में मिल गया return, that is more than enough, इतनी तो हमारी रिक्वायरमेंट ही है, that's it, right. So do track IndusInd Bank in upcoming days, it can give really good breakout and really we can expect ten to fifteen percent returns from these particular levels. Okay, let's move on to the third swing stock and that is Jubilant Pharmova. Jubilant के I guess चार से पांच स्टॉक लिस्टेड हैं and this is one of like really this particular stock give really good breakout, क्योंकि इसको मैं ट्रैक कर रहा था जब इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया। सेम पैटर्न काइंड ऑफ आप uh, मान के चलो सेंचुरी प्लाई में भी है, ऑल टाइम हाई की ये मल्टीपल रेजिस्टेंसेज होते हैं। तो आई प्लान कि यार जब ये रेजिस्टेंस जब थर्ड टाइम क्लोज हो गया था तो मैंने प्लान किया कि अब यहाँ से एक रनिंग कैंडल जब स्टार्ट होगी बनना तो आई विल प्लान, बट हुआ क्या, थोड़ा सा अपोजिट हो गया। एक स्टॉक ने एक दिन में ऑलमोस्ट अभी इस वीक में अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न है, बट एक दिन के अंदर इसने चौदह पंद्रह परसेंट का रिटर्न दे दिया। Now what I will do is, मैं क्या करूंगा यहाँ पे, अगर स्टॉक में थोड़ा बहुत यहाँ से रिटेस्ट या साइडवेज दिखता है तो then I will plan a new swing trade from this particular point. Otherwise as of now present condition में मैं ऐसा कुछ भी प्लान नहीं करने वाला हूँ। मैं सिर्फ वेट करूंगा कि ये रिटेस्ट करे लेवल्स को थोड़ा या फिर साइडवेज में चले, उसके बाद मैं थोड़ी बहुत क्वांटिटी से यहाँ पे ट्रेड प्लान करूंगा। और टारगेट शुड बी लाइक कि फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट कम से कम लेके जाऊंगा, बिकॉज बुलिश मोमेंटम है।
और मिड कैप स्टॉक है, शायद स्मॉल कैप भी हो सकता है, बट लार्ज कैप तो नहीं, इतना कंफर्म है, राइट। तो अच्छे रिटर्न्स कहीं ना कहीं इसमें हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इसको भी मैं ट्रैक करूंगा। And do study the Jubilant Pharmova, it can really give good momentum in the upcoming weeks, right, because ये कौन से टाइम फ्रेम पर है, you can check it out, this is on monthly time frame. अब अगर स्टॉक ने मंथली टाइम फ्रेम पे ब्रेकआउट दिया है तो उसके रिजल्ट्स भी आपको कुछ ना कुछ मंथ्स में ही देखने के लिए मिलेंगे। तो if you have bunch of patience, like patience अगर आप अच्छे से होल्ड कर सको, रख सको, पेशेंस रख सको, तो आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को स्टडी कर सकते हो, ठीक है। Okay, so the fourth stock is Globus Spirits and I have already shared this stock with you guys uh, previously. इस पे बहुत अच्छा रेजिस्टेंस जोन है, this particular first resistance, second resistance, third time it gave good breakout, ठीक है, सपोर्ट पॉइंट्स अच्छे हैं। हॉरिजॉन्टल बेस पे भी first resistance, second resistance and now facing third resistance at the same point, horizontal basis पे resistance, right. Now what you can do is कि भाई अगर ये यहाँ से ब्रेकआउट करता है स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ, अभी तो रेजिस्टेंस है तो अभी तो आपको एंट्री नहीं बनानी है। आप एंट्री कब बनाओगे या फिर मैं एंट्री कब बनाऊंगा, वो मैं एंट्री आपको पहले बता देता हूँ। जब यहाँ से एक बुलिश कैंडल इस तरीके से स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग देगी अबव द रेजिस्टेंस जोन। देखो अगर आपका अभी भी माइंडसेट इंट्राडे वाला है तो you have to avoid that particular mindset, right, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्या होगा कि बहुत ज़्यादा आप पैनिक करोगे कि भाई इंस्टेंट बाय सेल करना है, इंस्टेंट प्रॉफिट बुक होना चाहिए, लॉस होना चाहिए, बट लॉस तो कोई भी नहीं चाहेगा। बट swing trading में you have to wait for the weeks, even the stock जब ब्रेकआउट करता है ना तो भी हफ्तों के लिए वेट करना पड़ता है, राइट। और तब जाके आप ट्रेड प्लान करते हो, फिर एंट्री एग्जिट करते हो, प्रॉफिट एंड लॉस बुक करते हो। Back to the topic, so Globus Spirits पे जब एक बुलिश ग्रीन कैंडल का यहाँ से फॉर्मेशन होगा, उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं अपना एंट्री यहाँ से प्लान करूँगा, बिकॉज ये रेजिस्टेंस का ब्रेक होना ज़रूरी है। क्योंकि देखो ऑलरेडी हम काफ़ी काफ़ी लोग को पता है कि ये जो रिटर्न्स हैं वो काफ़ी लोग कैप्चर कर चुके हैं। अगर आपने ये कैप्चर किए हैं रिटर्न्स तो कमेंट में ज़रूर बताना, राइट। और अब यहाँ से न्यू ट्रेंड एक और स्टार्ट हो सकता है, बिकॉज अल्कोहल सेक्टर्स भी पास्ट कुछ वीक्स में बहुत ज़्यादा अप ट्रेंड में यहाँ पे बने हुए हैं, राइट। चलिए let's move on to the next stock and that is जो मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किए थे, तो पी फाइजर इज देयर। तो मेक श्योर कि जब इस पर मैंने लास्ट वीडियो में बोला था, इस पर्टिकुलर वीडियो में स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल जब क्लोज होती है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल क्लोज होती है, then you have to plan the trade और you can plan the trade, ठीक है। Then Star Pharma is also है जो मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया था, तो इट इज़ रियली बुलिश। अभी भी मैं इस पर अपनी पोजीशंस बना के होल्ड कर रहा हूँ, तो अभी थोड़ा टाइम दूंगा मैं इसको, बिकॉज मंथली टाइम फ्रेम पे ब्रेकआउट है, राइट। इफ यू रिमेंबर कि हमने ऑलरेडी जब ये स्टॉक इस पर्टिकुलर लेवल से ब्रेकआउट कर रहा था, शायद 736 के आसपास, 736 के आसपास कुछ प्राइस था, आई स्टिल रिमेंबर। और वहाँ से इफ़ यू कैन सी, अगर हम रिटर्न्स यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं कि कितना रिटर्न उस पर्टिकुलर पॉइंट से आया है और टाइम भी 736 के प्राइस से तो 245 डेज में 81% return. If you are making 20 to 30% return a year, you are the king. Even if you are making 18% return a year, you are the king. Like, uh, Rakesh Jhunjhunwala sir का ये क्वाट था। और अगर आप 21% बना रहे हो, 20% बना रहे हो, then you are a emperor. तो भाई यहाँ पे तो आपको 81% 250 दिन में मिल रहा है। इवन लाइक देखा जाए तो पूरा एक साल भी कंप्लीट नहीं हो रहा है यहाँ पे, राइट। तो if you do proper technical analysis, आप स्टडी अच्छे से करते हो, प्राइस एक्शन पे sector based stocks को उठाते हो, तो you can definitely make good money, right. जो हमारा वेबिनार होने वाला है from the twentieth of September, तो मेक श्योर कि आप उस पर सीट ज़रूर बुक करो। एक बार का इन्वेस्टमेंट है, बट आप लाइफ टाइम फ्री हो जाओगे। आपको किसी के ऊपर भाई जो है डिपेंड नहीं होना पड़ेगा कि आपको कोई ट्रेड्स बताए आके, आप खुद से ये सारी चीज़ें कर पाओगे। And most important is sector analysis, ठीक है। चलिए, and smart money concept as well. <laughs> चलिए, next stock is Abbott India, again on weekly time frame, and the stock is finally retesting the levels. What stock is doing कि ये ब्रेकआउट लेवल किया, ब्रेकआउट करने के बाद स्टॉक रीटेस्टिंग द लेवल्स। तो मेरी पोजीशंस ऑलरेडी इस स्टॉक पे बनी हुई हैं and I am holding the stock. तो आपने देखा कि फार्मा स्टॉक्स में मैंने कुछ प्रॉफिट्स बुक किए, तब जाके इस महीने में सत्तर अस्सी हज़ार रुपये प्रॉफिट कर चुका हूँ दस लाख बीस हज़ार के कैपिटल पे, ठीक है। और IT stocks में कुछ होल्ड कर रहा हूँ, कुछ फार्मा और अभी बाकी हैं। और जो मैंने आप लोग के साथ आज स्टॉक शेयर किए हैं उनमें से भी कुछ स्टॉक्स में मैं एंट्री बना सकता हूँ, ठीक है। चलो तो लास्ट स्टॉक और मैं आप लोग को बता देता हूँ, दैट इज़, देखो अब जो लास्ट में वीडियो तक टिका है ना वो स्टॉक भी देखे जाएगा, नहीं तो काफ़ी लोग बस लेवल्स देखने आते हैं कि बाइंग सेलिंग लेवल्स बता दो और चले गए होंगे। लेकिन अगर आप अभी तक वीडियो में बने हो ना, तो माई स्ट्रॉन्ग पिक जो मैं लास्ट में ही ऑफकोर्स शेयर कर रहा हूँ, दैट इज़ टाइटन। अगर टाइटन यहाँ पे ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट करता है, मैं तो पक्का इस पे 110% मेरी बाइंग पोजीशन ज़रूर बनाऊंगा, बिकॉज एक स्ट्रॉन्ग बुलिश यहाँ से breakout signal I am expecting कि भाई जब यहाँ से एक बुलिश ग्रीन कैंडल यहाँ पे बननी चाहिए, स्ट्रॉन्ग बुलिश ग्रीन कैंडल, उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी एंट्री बनाऊंगा। एंड आई विल प्लान कि मैं अच्छी खासी क्वांटिटीज़ में यहाँ पे ट्रेड पंच करूँ जब ये ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट करेगा। एंड लार्ज कैप स्टॉक है तो कोई पैनिक वाली बात नहीं है, कुछ ही महीनों में दिवाली आ जाएगी, धनतेरस आएगा, सेल्स तनिष्क की बिल्कुल धांसू होने वाली है, अगले क्वार्टर में रिजल्ट अच्छा आएगा तो स्टॉक ऑल जो है ऑटोमेटिकली अच्छा परफॉर्म करेगा। तो टाइटन को रडार पे ज़रूर रखिएगा, it can give you really good, uh, ROI on your capital. And if you are struggling in the intraday options, तो मेक श्योर आप स्विंग की लर्निंग ज़रूर करो और ऐसे स्टॉक्स को स्टडी करके उनको ट्रैक करो। इंस्टेंट पोजीशन मत बनाओ कि कल से ही, आज से वीडियो देखना स्टार्ट किया या फिर आज या कल में swing trading के बारे में पता चला और आपने, uh, ट्रेड्स लेना स्टार्ट कर दिया। What you have to do is Study the charts, study the analysis and track करो, ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करो कि क्या यहाँ पे रिजल्ट्स वगैरह आ रहे हैं। Then what you have to do is फिर आप प्लान करो कि यार धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी से आप ट्रेड्स लेना स्टार्ट करो। एक क्वांटिटी से ले लो, दस क्वांटिटी से ले लो, ज़रूरी नहीं है हज़ार लाखों क्वांटिटी ही बाय करो। पचास सौ क्वांटिटी ले लो अगर आपको कंफर्टेबल नहीं लगता। If you are not able to gain the confidence, आप एक क्वांटिटी बाय करो, उसमें आर ओ आई देखो कितना आर ओ आई आ रहा है। अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छा आ रहा है दैट मीन्स आप वहाँ पे रिटर्न्स बहुत अच्छे और भी ज़्यादा जनरेट कर सकते हो, राइट। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करो और subscribe the channel if you haven't subscribed yet. And our course starting from the twentieth of September, तो डिस्क्रिप्शन पे उससे रिलेटेड सारी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। और शून्य की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा। शून्य से सारी लिंक्स जो भी रिलेटेड हैं तो शून्य को ज़रूर डाउनलोड करो। ज़ीरो ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म है, कोई भी ब्रोकरेजेस वगैरह पे करने की आपको ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ती है। So that's all guys, thank you for watching this video.